हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इस ice cream सीरीज़ की सबसे शानदार, सबसे रिच और शाही रेसिपी, rajbhog ice cream. इतना टेस्टी है ना, किसी शाही मिठाई को भी ये पीछे छोड़ दे। तो अगर आप डेजर्ट लवर हो और ice cream लवर हो तो इसे ट्राई करना तो बनता है। एकदम स्मूथ टेक्सचर, ज़बरदस्त taste, melt in mouth ice cream और बीच में ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स के क्रंच से दिल खुश हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात, इसे बनाने के लिए ना इसमें ना हमने मावा डाला है, ना कंडेंस मिल्क है और कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ नहीं की है जो आपको ना मिल सके। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। पर शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर देना और बेल आइकन को भी दबाना ताकि मेरा कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। और वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करके आपके कमेंट्स लिखना ज़रूर। अब ये देखिए, ice cream बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये फुल क्रीम दूध लिया है। पहले से उबाला हुआ दूध है। इसमें से दो कप मतलब 500 ml दूध यानी कि आधा लीटर दूध एक बाउल में निकाल लेना। अब इसमें से तीन से चार चम्मच दूध एक कढ़ाई में डाल देंगे पहले और इसी में से तीन चार चम्मच दूध एक दूसरे छोटे कटोरी में निकाल कर रखा है मैंने। अब पहले बड़े बाउल वाले दूध में हम डालेंगे थोड़ा सा केसर और अच्छे से मिलाएंगे इसे। इस छोटे कटोरी वाले दूध में ना एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर डालकर इसे भी अच्छे से मिलाएंगे और बढ़िया से मिक्स करने के बाद इसे भी एक साइड में रखकर अब बारी है कढ़ाई वाले दूध की। तो इसमें एक बड़ा चम्मच घी डालकर इसे गैस पर रख देना। इससे हम अपने ice cream के लिए इंस्टेंट मावा बनाएंगे। तो फ्लेम को एकदम लो रखकर जैसे ही घी मेल्ट हो जाता है, इसमें हम पहले ये आधा कप मिल्क पाउडर डाल देंगे और ये दो चम्मच मिल्क पाउडर एक्स्ट्रा डाली है मैंने। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाएंगे हम। फ्लेम को एकदम लो रखना और जब ये एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए, इकट्ठा हो जाए एक साथ और पैन को छोड़ने लगे, तब समझना अपना इंस्टेंट मावा बनकर रेडी। इसे आप कोई भी मिठाई बना सकते हो दोस्तों, पेड़ा, बर्फ़ी, कुछ भी, पर आज हम इसे अपने ice cream में यूज़ करेंगे। तो अब क्या करेंगे ना, इसी पैन में ये बाउल का सारा का सारा दूध एक ही साथ डाल देंगे और अब दूध के साथ इस मावा को बढ़िया से मिलाते जाएंगे। पहले आपको लगेगा इसमें गुठलियाँ हो रही है, पर दोस्तों ऐसे कुछ नहीं होगा। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, बस आप मावा को अच्छे से मिलाते जाना तो धीरे धीरे से दूध में ये मेल्ट होता जाएगा। तो जब इस तरीके से सारा मावा दूध के साथ मिक्स हो जाए ना, तब हम इसमें डालेंगे आधा कप से थोड़ी सी कम चीनी। चीनी को भी अच्छे से पिघलने देंगे और वैसे भी हमें इसे चलाते ही रहना है क्योंकि हमें इसे एकदम गाढ़ा होने तक पकाना है आना है। दोस्तों इससे पहले मैंने आपके साथ मैंगो ice cream की रेसिपी शेयर की है और इसे दो तरीक़ों से दिखाया है मैंने। दोनों भी तरीके एकदम लाजवाब है, दोनों का भी रिज़ल्ट एकदम परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया है। तो अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है ना तो ज़रूर देखना, ट्राई करना। आम का सीज़न साल में एक ही बार आता है तो इसे मिस ना करना। अब यहाँ पर ये देखिए, ये मिश्रण काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। इसे चलाते चलाते कढ़ाई के साइड में जो मिश्रण चिपक रहा है ना, इसे मैं हाथों हाथ इसी में मिलाते जा रही हूँ। तो ऐसे करते करते बहुत ही बढ़िया सी रबड़ी बनी है दोस्तों। अब अपना ice cream ज़्यादा क्रीमी क्रीमी बने और अच्छे से सेट हो सके, जल्दी मेल्ट ना हो, इसलिए हम इसमें डालेंगे ये अपना कॉर्नफ्लोर का घोल। मिश्रण में डालने से पहले फिर से एक बार इसे चम्मच से मिक्स करना और अब इसे भी अच्छे से मिलाते जाना। तीन चार मिनट मैंने इसे अच्छे से पकाया है। आप देख सकते हो केसर से कितना बढ़िया, कितना सुंदर कलर आया है और एकदम बढ़िया से गाढ़ा हुआ है मिश्रण। फ्लेवर के लिए ना एंड में मैंने इसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर भी डालकर मिलाई है। देखो, ऐसा होने के बाद इसे एक बाउल में निकाल लेना और नॉर्मल टेम्परेचर पर आने के बाद ना इस बाउल को फ्रिज में ठंडा होने के लिए छोड़ना। तब तक यहाँ पर मैंने ये कुछ बादाम लिए हैं, इनको एकदम बारीक बारीक काट कर यूज़ करना और ऐसे ही कुछ काजू और पिस्ता को भी रेडी करके रखना पहले से, ताकि बाद में फटाफट से आप इसे यूज़ कर सको। वैसे ड्राई फ्रूट्स आप आपके चॉइस से ले सकते हो। तो इन सारे ड्राई फ्रूट्स को कट करने के बाद ना मैं इन्हें थोड़ा सा भून कर भी ले रही हूँ ताकि इनका टेस्ट एकदम इन्हांस हो जाए, बहुत अच्छा लगेगा भूनने के बाद। ये देखिए, ये रेडी है। लगभग आधा घंटा अपने इंस्टेंट मलाई रबड़ी को फ्रिज में ठंडा करने के बाद ये देखिए, यहाँ पर ice cream बनाने के लिए मैंने ली है ये whipping cream. जनरली मैंने स्टार विप, ट्रोपोलाइट यही क्रीम यूज़ करती हूँ। आपके पास इनमें से कोई है तो वो यूज़ करना, नहीं है तो जो भी whipping cream अवेलेबल है आप ले सकते हो। तो पौना कप मैंने यहाँ पर ये whipping cream ली है और इसे फेंटने के लिए ना ये अगारो का हैंड मिक्सर यूज़ किया है। 300 वॉट का है ये। इससे ना क्रीम बहुत फटाफट से विप हो जाती है, अच्छे से विप हो जाती है। वैसे ये नॉन डेयरी whipping cream है, आप चाहो तो डेयरी whipping cream भी इस्तेमाल कर सकते हो या डेयरी क्रीम चाहिए तो फ्रेश क्रीम का भी यूज़ करो तो चलेगा। बस फ्रेश क्रीम को ना फेंटने में आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत लगेगी, ये वाली तो बहुत ईजीली फटाफट से विप हो जाती है। ये देखिए, बस एक मिनट में सॉफ्ट पिक्स बने हैं इसमें। अब सॉफ्ट पिक्स मतलब क्या, आप देख सकते हो पिक्स तो आए हैं पर ये सॉफ्ट है, थोड़े से झुक रहे हैं, एकदम खड़े नहीं रहते ये। तो इस ice cream के लिए क्रीम को ऐसे ही बनाकर रेडी करना, ठीक है। अब यहाँ पर ये अपनी इंस्टेंट रबड़ी भी अच्छे से ठंडी हुई है और काफ़ी गाढ़ी भी हुई है। तो इसमें से थोड़ा थोड़ा सा मिश्रण इसमें डालकर क्रीम के साथ अच्छे से विप करते जाना। दोस्तों ये इतना टेस्टी लगता है ना कि बस इसे आपको ऐसे ही खाने का मन करेगा। पर ice cream बना रहे हैं तो क्रीम के बाउल में इसे डालकर अब इसके ऊपर थोड़ा सा दूध डालकर फिर हम इसे विस्क के हेल्प से मिलाते जाएंगे। थोड़ा सा और दूध लगेगा क्योंकि हमें ना इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली रखनी है। हल्का सा मैंने इसमें येलो कलर का ड्रॉप डाला है क्योंकि मिश्रण को क्रीम के साथ मिलाने के बाद ना इसका कलर थोड़ा सा लाइट हुआ है। थोड़ा सा और येलो दिखेगा तो और भी बहुत ज़्यादा टिम्पटिंग लगेगा ये।
तो आप चाहो तो कलर को स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें केसर भी डाला हुआ है। अब मैंने ना इसमें दोस्तों लगभग तीन से चार चम्मच दूध डालकर मिलाया है। अगर आपके मिश्रण की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली है ना तो हो सकता है आपको एक दो चम्मच ही दूध की ज़रूरत पड़े। तो इस कंसिस्टेंसी को देखते हुए आपको दूध की क्वांटिटी एडजस्ट करनी होगी, ठीक है? तो ये बिल्कुल सही लग रहा है मुझे। तो अब मैंने इसमें अपने रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स डालकर मिला दिए हैं और एंड में ना मैंने इसमें पाँच सात ड्रॉप्स केवड़ा इसेंस भी डालकर मिलाया है। आप रोज़ इसेंस भी डाल सकते हो। अगर आपके पास केवड़ा जल या गुलाब जल, जिसे हम रोज़ वाटर बोलते हैं, वो है तो वो भी यूज़ करो तो चलेगा। तो जो भी चीज़ आपके पास इनमें से अवेलेबल है ना, इसेंस है तो इसेंस डालना, नहीं है तो अगर वाटर है, केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर, इनमें से कुछ है तो वो डाल देना। इसे ना ice cream के टेस्ट में और रिचनेस आ जाएगा। और अब एक प्लास्टिक के कंटेनर में हम इस ice cream को निकाल कर रखेंगे। आप चाहो तो इसे ऐसे बाउल में भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। बस आपको ना इसे ऊपर से एकदम टाइटली पैक करना होगा ताकि इस पर आइस क्रिस्टल्स ना जमे। मैंने तो इसे ऊपर से गार्निश करके ढक्कन लगाने से पहले इस पर एक पार्चमेंट पेपर लगाया है, फिर ढक्कन लगाया है। और अब कम से कम सात से आठ घंटे या ओवरनाइट इसे फ्रीज़र में रखकर सेट होने देना। फिर ये देखो, बहुत ही ज़बरदस्त सेट हुआ है ये। ऐसे भी आप इसे प्रेजेंट कर सकते हो, स्कूप से निकाल कर भी सर्व कर सकते हो आप इसे। पर मैं ना आज इसे शादी या किसी फ़ंक्शन में जैसे ice cream को काट कर देते हैं ना, वैसे स्लाइसेस में कट करना चाहती हूँ। तो साइड से मैंने इसे हल्का सा लूज़ किया है और डिब्बे को पलट कर ऊपर से दो तीन बार थप थप आया, तो इस तरीके से निकल कर आया है। अगर आपका ice cream इजीली नहीं निकल रहा है ना, तो आप क्या करना, एक बाउल में थोड़ा सा पानी लेकर ना उसमें इस डिब्बे को बस कुछ सेकेंड्स के लिए पकड़ कर रखना, तो साइड से ये जल्दी जल्दी लूज़ हो जाएगा। उसके बाद इसे निकालना तो वो निकल जाएगा। मैंने ना इसे पहले थोड़ा सा प्लेन किया है, साइड से भी थोड़ा सा प्लेन किया है ताकि दिखने में ये और अच्छा लगे। खाने में तो ज़बरदस्त है ही, कोई डाउट ही नहीं है, पर ऊपर से अगर थोड़े से और ड्राई फ्रूट्स डालो तो और भी रिच लगेगा ये और मज़ा आ जाएगा। ड्राई फ्रूट्स के साथ साथ मैंने इस पर थोड़े से रोज़ पेटल्स भी डाले हैं और एकदम गजब का लग रहा है ये। रोज़ पेटल से भी दिखने में भी अच्छा लगेगा और एडिशनल एक रोज़ का फ्लेवर भी इसमें ऐड हो जाएगा। तो दोस्तों क्यों एकदम गजब का लग रहा है ना। आपको पता है, जैसे मैंने आपको बताया, इस ice cream को आप फ्रेश क्रीम के साथ भी बना सकते हो, पर उसे फेंटने में समय और मेहनत थोड़ी ज़्यादा लगेगी। अब इसे डेकोरेट करने में मैंने काफ़ी समय स्पेंड किया है, तो फिर से 10 से 15 मिनट इसे ढककर फ्रीज़र में रख देती हूँ मैं, तो अच्छे से सेट होगा ये। फिर कट करके सर्व करेंगे हम इसे। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ना इसे ऐसे डिब्बे से ढक कर रखा था, बहुत ही गजब का लुक है और लुक ही नहीं, टेस्ट भी एकदम गजब का है इसका। और ये देखिए, ऐसे स्लाइसेस में कट किया है मैंने इसे।
तो दोस्तों, आप भी इन गर्मियों में इस तरीके से ice cream बनाकर ज़रूर देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपके पास whipping cream नहीं है तो बिना whipping cream की और भी ice cream की रेसिपीज़ जल्द ही आने वाली है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर देना, साथ में ही बेल आइकन को भी दबाना ना भूलना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप मुझे यूट्यूब, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। Bye and take care, enjoy.